पंजाब के फिरोजपूर से सांसद शेर सिंग जी हमारे साथ मोजूद है बाचीत करने के लिए आज संसद भवन की पटेल से राहुल गांदी ने जम कर बाचीत रखी और साथ तोर पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच में हमने काफी शोर सुना आरोप पत्यारोप का अपोईशन दिया सपीच सी और विच बहुत वदिया उनना ने जो मुद्दे रखे और सारे आंदे देले नूँ चो बहुण वाले सी उस दिन आल बीजे पीन तो लगया कि मुद्दे क्यों रखे जा रहे पर सलियत जो व्राहुल जी ने आज बोले है शेया देस तो पहला अज़ी इस तरह दी कदे कुछ स्पीज नहीं सुनी तक बहुत वदिया उनना नूँ एप्रिशेट कर दे सारी अज़ ज़ी प्रैस सी सारे मेंबर पार्लिमेंट सी इमन के जो सरकार पक्ष दे मेंबर पार्लिमेंट सी ओव भी उनना दी हाँए चामल होंदे देखे गए अज़ बहुत वदिया जो देश दी तस्वीर उनना ने पेश किती है सामने रखी है जिदे ना लोगांते काफी है सीधा असर हो रहा है जिस तरीकी के उननोंने मुद्ध उठाए जिसमें अगनी वीड था निट सुड़न की जो मांगे हैं वो रखा उन्होंने बरजगारी बिच बिचों अठकर सवाय उठा रहे थे कि ये गलत है ये पार्लेमेंट के कानूं से खिलाफ है जो सारे मुद्ध वीड ने जो लोगांते मुद्ध उठाए जो देश दी जिस तरह ने लोटक सोटते जिस तरह सरकार चलारे है उन सारह उन्हाने परदापास कीता है जिसनु उन्हाने दी सरकार ने तक मेंबर्च वना दे अगनोर तक करन दी कोशिक कीती पर उन्हाने कुछ फैक्स और फिगर नहीं सी जिदे नालो नू रोख सकते जिसनु आज दे मुद्यां देना पूरे देशन में पता चल गए के साड़ा असल हमदर्द जेडी है वो साड़ी केड़ी पार्टी है कॉंगर्स पार्टी जेडी है आज इस पूजिशन चे के लोगा सारे मनन लागे के वाक्या है कांगर्स इसनु बचा सकती है जिस तरह करती है कि चार साल वेच और एक बच्चे दूदी मौत होगी साड़े गुर्दास पूर्ट डिस्टेंगे उन्हों एक भी पैसा आज तक होना ने नाहीं उन्हों छीद मनने है ते नाहीं होना नूँ एक है के इन वसी इनू कंपनिसेशन देंगे ते बिलकु बढ़ा है पा अगनी वीर वाली साड़ी सरकार आएगी तरस यह सिस्टम में बंद करके पूरा जो पहला पर किर्या उंदी सी फोज परती होय कर देंगे उन्हों वस्तरारी स्कूर्ट अज हमने देखा कि एक तरफ शीराम की बात हो रही थी तो राहुल गांदी ने शिव जी की बाते अगर उनको कबराहात उने लगी उसके बाद उनको देव जी महाराज जी सब जो करिश्चिन पाईचारा है सब पाईचारों की उनको गुरू की बात की तो उससे दगता है कि आज जो बड़ी मेचोर्टी के साथ राहुल जी ने जो आज का उपेशन में बोला है सब ही पारा लीडर इतना तकड़ा हो इसको आरेक तरह का पता हो और उनों एले समय में महारा जो मार्ग दर्शन मुनें तो काफी अची रहे राउल गांदी की मगर जिस तरिके से उनुंक्या एक बयां को काफी सत्वापक्ष ने उठाने की कोशिश करी और उस पर काफी शोर हला भ को जा किसी और को क्रिमिनाल जाओ ऐसी कोई अतवादी की कोई बात नों और तो सिर्फ तरमक के नाम पर जो थर्म हमें सखाता है हमने उसी तरह हमें चलना चाहिए वह उन्होंने बात की वहर्ख वैं हो जब उस बात पर चलते नहीं तो प्रोने तक बात-बात हो उठाना क्या मुद्दे आप अपने चेतर के उठाने वाले हैं देखो देखिए प्याब के मुद्दे बहुत हैं मैं पहले भी नौ से उनी तब पार्लिमेंट रहा हूं जो मेरी कर्शिचोंसी पड़ती है बॉर्डर का इरिया 200 किलोमेटर पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ ल उनका जोती जो समय थे वहां बड़ा जो है गुर्द्वारा साथ है पूरे पंजाबी जेड़े है उस वहां जो है अर्थ सार की तरह जाते हैं लेकिन मैं जो देखा है रास्ते में के वो गाड़ियों का जो बंदोबस्त है सरकार जान भूज के नहीं करती क्योंकि हैं वो फिलकुब बांदा एक जलंदर से चल रही है क्या बठिंडा में है हमारे नजदीक है चंडीगाड में है अमरे सार में है और लुद्याना में जहां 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 एयरपोर्ट छोटे मोट जो बने हुए है वहां से फ्लाइट को नहीं चलनी चलनी चलना देनी बीजेपी की सरकार जो चला रही है मैं डमांड मैं चाहता हूं कि सरकार इसको देखे जो सिक्षों का तर्मस्थल है उसको पूरे देश के स्थानों पे वहां चलना चाहिए तांके लोगों कुछ चर्द है वो लेकर आज लाखों लोग अर रो जाते हैं लाखों लोग जो इस सरकार को जो महदपरदेश की सरकार को इसका इंकॉम्सोर्स भी बढ़ता है इंप्लाइमेंट बढ़ती है तो यह पता नहीं क्यों यह सरकार इस तर्फ में कभी भी सोच नहीं रही इसको सोचना चाहिए दूसरे मुद्दे जो हमारे बार्डर एरिये के हैं जमीनों की इलाटमेंट का है पीने वाला पानी का है हमारे जो कैंसर के पीरत है हमारे जो कंशिचोंसी में गार। तो कुई इंत्याम नहीं है हमने बिट्टू जी है रेल मंतरी प्रफदाने कंग्रेस के नेता है वो तो कह रहे हैं कि हम सब का साथ सुनेंगे सब की बात सुनेंगे सब का साथ गर उसको उनको मौका मिला है उनको कार देना से पुंजाब के लिए जो कर सकते हैं लेकर मुझे लगता नहीं को इतनी जल्दी जो कुछ कर पाएंगे हम चाहते हैं मैं पिछले दिनी रेवले में से मिलके गया था जो जुरूरत है वह भी हमने नोड कराई हैं लेकर बाकी के जो सभी मुद्धे हैं प्लाइमेंट का मुद्धा है एजूकेशन का है हमारे कैंसर के मुरी जो ह हैं वह सभी मुद्धे हैं हम पाहली में टठा के उसको अहल कराएंगे तो आप सुन रहेते फिरोजपूर से सांसद शेशिंग गुवाय को जिनों तमाम मुद्धे पर न्यूज एटिंग के साथ खास बाचित की नेदिली से केमेमेन मुनमन के साथ मैं रभी मिश्रा लुजए टिंग